बिहार इलेक्शंस का टाइम और आज अर्णब गोस्वामी जी का अरेस्ट होना। अब देखने वाली बात यह है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अब इस पे क्या एक्शन लेती है, उनके पास पावर्स हैं, देखना होगा कि वो एक्शन लेते भी हैं या नहीं लेते। क्योंकि ट्वीट करना या कुछ कहना कि हाँ इसको अपन आ, सही नहीं मानते, इस तरीके के बयान देना, ये तो चलता ही रहता है, लेकिन एक्शन कब होगा वो भी एक देखना पड़ेगा। नंबर वन। नंबर टू, मुझे ऐसा लगता है कि ये जो सिचुएशन आज हम सभी लोग देख रहे हैं देश के अंदर, अगर आप बात करें बिहार इलेक्शंस तो आपको मैं एक स्टैट्स बताता हूं, चाहे वो बीजेपी हो, चाहे वो जेडीयू हो या फिर आरजेडी हो या कोई भी पार्टी है, उसमें मोटे तौर पे लगभग 60 परसेंट कैंडिडेट्स जो एमएलए के दावेदार हैं उनके ऊपर कोई ना कोई criminal case, murder case, attempt to murder case और इस तरीके के और भी संगीन आरोप लगे हुए हैं। आप सोच के देखिए कि 60 परसेंट ऐसे लोगों को मैदान में उतारा गया है जिन लोगों पे इस तरीके के आरोप हैं। आप सोचिए, जो पार्टी चीफ्स हैं उन्होंने ऐसे लोगों को टिकट क्यों दिया? उसका रीजन है क्योंकि वो जीतेंगे और वो जीतेंगे और वो आपकी गवर्नमेंट फॉर्म होगी। तो कहीं ना कहीं टिकट देने के पीछे की वजह होती है कि वो कैंडिडेट हमारा जीत के आए। मेरा ऐसा मानना है कि अब वो टाइम आ चुका है जब हमें किसी पार्टी से उठ करके या आगे बढ़ करके कैंडिडेट के हिसाब से हमें वोटिंग करनी चाहिए। अगर मैं खास तौर पे एमएलए इलेक्शन की बात करूं, मैं लोकसभा इलेक्शन को तो फिर भी अभी नहीं कहता कि कैंडिडेट के हिसाब से आप वोट करें, क्योंकि बहुत सारे लोग आप में से ये कहेंगे कि फिर तो गवर्नमेंट ही फॉर्म नहीं होगी, मेजॉरिटी नहीं आएगी। तो ठीक है, मैं एमएलए इलेक्शन की बात कर रहा हूं। इसमें आप कैंडिडेट को देख करके अगर वोट देंगे तो मुझे भविष्य ज़्यादा अच्छा नजर आता है। अब इसमें भी लोग कहेंगे कि गवर्नमेंट फॉर्म नहीं होगी। मेरा ऐसा मानना है कि आज की डेट में बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो कि इंडिपेंडेंट लड़ सकते हैं, खड़े हो सकते हैं, क्योंकि वो किसी पार्टी का टिकट उन्हें मिल नहीं सकता, क्योंकि टिकट निकालने के पीछे कई भी कई वजह होती हैं। बहुत सारे लोगों के पास इतना पैसे नहीं होते, वो एलिजिबल कैंडिडेट्स होते हैं लेकिन वो इलेक्शन में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते बहुत सारे दूसरे रीजंस की वजह से। वो सारे लोग अगर मैदान में उतर आते हैं और आप एक कैंडिडेट को देख करके अपना एमएलए डिसाइड करते हैं, तो डेफिनेटली मैं इस बात पे भरोसा करता हूं कि शुरू में गवर्नमेंट नहीं बनेगी, मेजॉरिटी नहीं आएगी, खिचड़ी सरकार आएगी। लेकिन दिल्ली में भी आपके पास एक एग्जाम्पल है कि पहले आम आदमी पार्टी की कांग्रेस के साथ मिलीजुली सरकार आई, लेकिन फिर वो नहीं चल पाई। आगे क्या हुआ हम और आप सब जानते हैं। तो मेरा ऐसा मानना है कि यहां पर भी अगर हम इंडिपेंडेंट लोगों को, अगर सही इंडिपेंडेंट लोग दिखते हैं आपको, या आपको जो कैंडिडेट अच्छा लगता है, जो ऐसा लगता है कि ये एक सोसाइटी के लिए बहुत ही बढ़िया काम करने वाले हैं, उनको अगर हम वोट देंगे तो डेफिनेटली आपकी एक खिचड़ी सरकार बन के आ सकती है। लेकिन ये एक या दो बार होगा, तीन बार होगा। मेरे हिसाब से अगर पूरे हिंदुस्तान के अलग अलग स्टेट्स में इलेक्शन होते हैं और ये काम पाँच से दस बार हो गया तो उसके बाद जो पार्टी चीफ्स हैं वो भी समझ जाएँगे कि किन कैंडिडेट्स को उन्हें टिकट देना है, क्योंकि उनका भी होल सोल पर्पस होता है गवर्नमेंट फॉर्म करना। तो वो भी ऐसे लोगों को टिकट नहीं देना चाहेंगे जिसमें गवर्नमेंट फॉर्म ना की जा सके, क्योंकि पार्टी चीफ्स को भी अल्टीमेटली तो गवर्नमेंट फॉर्म करना है और वो पब्लिक नर्व्स के हिसाब से ही चलते हैं। आप जैसा शो करते हैं उसके हिसाब से वो रेसिप्रोकेट करते हैं। तो अगर आप ऐसा शो करते हैं कि भाई हमको हमको तो अच्छा कैंडिडेट चाहिए, अगर अच्छा कैंडिडेट नहीं होगा तो वो इंडिपेंडेंट होगा, वो किसी भी पार्टी से होगा, हम उसको जिताएँगे। तो आने वाले समय में आप देखेंगे कि जो बड़ी बड़ी पार्टीज हैं उनके चीफ्स जो जिन कैंडिडेट्स को टिकट देंगे वो ऐसे लोग नहीं होंगे जिनके ऊपर बड़े बड़े संगीन आरोप लगे हुए हैं, बल्कि कुछ बुद्धिजीवी लोग होंगे, बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो पैसों से उतने शक्तिशाली नहीं हैं कि वो किसी बड़ी पार्टी का टिकट ले सकें, लेकिन उनके अंदर बहुत ज़बरदस्त काबिलियत है कि वो अपने एरिया को चेंज कर सकते हैं। उसमें एजुकेशन जो कि हमारी एक बैकबोन है उसको ग्रो करा सकते हैं। आज आप देखिए कितने कम स्टेट्स ऐसे हैं जहाँ पे एजुकेशन पे बहुत प्रॉपर वे में काम हो रहा है। और मेरा पर्सनली ऐसा मानना है कि अगर हम आने वाली जनरेशन को प्रॉपर एजुकेशन देंगे तो ये जो इलेक्शन वगैरह हैं, कैंडिडेट्स हैं, ये सब उसके आफ्टर इफेक्ट्स हैं, वो अपने आप सब कुछ बेहतर होते चले जाएँगे। तो मेरा ऐसा मानना है कि अब हम सभी लोगों को ऐसा सोचना चाहिए कि हम पार्टी की बजाय एक कैंडिडेट पे काम करें, उसको जिताएँ, ना कि किसी पार्टी को। हाँ, मैं लोकसभा इलेक्शन को फ़िलहाल के लिए इसके पक्ष में मैं भी नहीं हूँ, क्योंकि गवर्नमेंट नहीं आएगी तो फिर उसमें बहुत सारी दिक्कतें और भी हो सकती हैं। लेकिन अगर मैं एमएलए इलेक्शन की बात करूँ तो definitely I strongly support it. Okay, thank you.